सुप्रभाद बच्चों, आज हम लोग fill in the blanks लिखेंगे, पहले हम लोग तीन अक्षर वाले शब्द पढ़ेते, उसमें कुछ letters missing है, उससे लिखने के बाद शब्द बनाएंगे पहला मडैशन, उसमें गर लगाने से मगर होता है भडैशन, उसमें व लगाने से भवन होता है सर डैस कर, उसमें ड लगाने से सडक होता है सर डैस द, उसमें हल लिखने से शहद होता है क लडैश, उसमें श लगाने से कलश होता है गर गर डैश, उसमें न लिखने से गगन होता है क डैश म, उसमें ल लिखने से कलम होता है आज हम लोग fill in the blanks का वीडियो देखें है अभी हम लोग लिखेंगे क डैश म, यहाँ पर क्या लिखना है क ल म कलम क ल म कलम next one म डैश र कौन सा अक्षर आएगा यहाँ पर बच्चों सोचिए क्यों सा अक्षर आएगा ग लिखने से मगर मगर भ, व, भ, डैश न कौन सा अक्षर आएगा यहाँ पर भ, व, व, न, ब नहीं व, भ, व, व, न यहाँ पर कल, डैश कौन सा अक्षर आएगा यहाँ पर यहाँ पर कौन सा अक्षर लिखना है बच्चों ड, ड के नीचे एक डॉट होना है सडक, श, ड, ड, यहाँ कौन सा अक्षर आएगा बच्चों यह शब्द कौन सा है याद करो यह वाली शब्द को होने के लिए हम लोग हा लिखेंगे हा, श, ह, द, श, ह, ड, श, हद नेक्स्ट, ग, ग, ड, डैश कौन सा अक्षर आएगा यहाँ पर यह कौन सा शब्द है ग, ग, न, लिखने से ग, ग, न ठीक है बच्चों इसे लिखें अभ्यास कीजिए धन्यवाद, स्टे सेफ, बाबाई